चलिए आगे बढ़ते हैं जैपुर के गलता गेट इलाके में आठा कारोबारी के घर में डकैती का मामला सामने आया है हलाकि पुलिस CCTV फुटेज खंगाल रही है खुद को इंकम टेक्स ओफिसर बताकर कारोबारी के घर में हतियारबंद पाँच बदमाश घुस गए चुरजपोल अनाजबंडी में प्लॉट नमबर 35 में सत्यनारेल तामवे के घर जकैती की वारदात हुई है हतियारबंद पाँच बदमाशों ने कारोबारी की पतनी दो बहु दो बेटे और तीन पोतों को बंदक तक बना लिया था और करीब साथ लाग रुपे और देड़ किलो सोने के जिवरात उन्से लूट ले गए ये बदमाश पुलिस से बचने के लिए घर में लगे सीचीटीवी कैमरे तक उखाड कर ये भाग लुख ले हैं बदमाश तो देके जैपुर के गलता गेट इलाके में एक बड़ी वा लादार इसले भी क्योंकि डखैती करने के साथ बदमाशों ने जिस तरह से बंधक बनाया घर के लोगों को कि अगरे तो साथ में तो तो आप ये जो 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 घर रहते और वो जो नीचे ला रहा था तो मना कर दो एक जगा लोगो तो हमारे को नोटीस मतलब लिखा हो तो सही बाई है ये माल मतलब जो है यह निचे गेज़ा है कि यह जो वार्दा तो उस घटना के वक्त में आपके प्रिकल परिवार के लोग ही मोज़ुत है क्या बाद में आए थे कितने बज़े की वार्दा थे कौन-कौन थे यहां पर यह साथ बज़े के करिब के बाहत है और इसी पर अधिक जानकारी के साथ हमारे सेयोगी सत्यनाराण हम से जुड़ गए सत्यनाराण देखिए एक बड़ी घटना जैपुर के गलतागेच इलाके में हुई हालाकि जो बदमाश थे जिन्हों ने पहले बंदक बनाया परिवार के लोगों को और फिर नगदी और जेवरा चुरा कर ले गए तो वहीं यह भी जानकारी कि सीसी टीवी तक वो उखाड कर ले गए ऐसे में अब पुलिस किस तरह से कारवाई कर दिया है और किस तरह से इन बदमाशों तक पुलिस पहुचने वाली है क्योंकि सीसी टीवी भी नहीं है पुलिस के पास एक सिस्थी पुलिस पुलिस पुरी जबूर शेयर में एक सट अभ्यान चला रखा है और माना जा रहा है कि आज शामका पे जो आरोपी हैं पुलिस की रास्की जारी है लेकिन फिर भी एर्टे के तोर पर जैपूर शेहर के अंदर एक सर्थ अभियान चलाएगे है कि जो गली की कोने पर जो केमर लगे हैं उसके हैं गाड़ी का नंबर आ है 515 सेंटों गाड़ी जारी जाय जारी है उस गाड़ी की तलासि जारी एह सदिन पहान की फलायां की जारी है उसके ब्हार 울ने पांसा मेंकि जालाइक से लिएक है Color coherent के तो Sick सब्सक्राइब की जानकारी आपके पास इस तरह की जानकारी आपके पास बिलकुल सतराय दूके से घर में गुसे बढ़ी वार्दात को अंजाम दिया बहुत बहुत शक्रियात अमाँ जानकारिया साजा करने के लिए